नमस्कार दोस्तों, Tech champion King में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको accessibility सेटिंग के साथ खुफिया खतरनाक राज के बारे में बताऊंगा। दोस्तों 99% लोग accessibility सेटिंग के साथ खुफिया खतरनाक राज के बारे में नहीं जानते हैं। यदि आप भी दोस्तों accessibility सेटिंग के साथ खुफिया खतरनाक राज के बारे में जान जाएंगे तो आप भी दोस्तों चौंक जाएंगे। दोस्तों यदि आप भी accessibility सेटिंग के साथ खुफिया खतरनाक राज के बारे में जानना चाहते हैं तो आज इस वीडियो को ध्यान से देखना। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही यूजफुल होने वाली है। उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और दोस्तों एक प्यारा सा comment भी जरूर कर देना है। ठीक है दोस्तों, चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों accessibility सेटिंग आप सभी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर हमेशा देखते होंगे, लेकिन दोस्तों यदि आप इन सभी सेटिंग को एक बार ध्यान से देख लेते हैं और सीख लेते हैं तो आप अपने Android मोबाइल फ़ोन को स्मार्ट तरीके से यूज कर सकते हैं। और दोस्तों ये सभी सात फीचर्स आपकी पूरी लाइफ काम आएंगे। ठीक है, तो ध्यान से देखना। अब मैं दोस्तों accessibility सेटिंग के जो पहले नंबर के खुफिया खतरनाक राज के बारे में बताऊंगा, ध्यान से देखना। ठीक है, आपको क्या काम करना है दोस्तों, अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों अब आपके सामने यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब दोस्तों मैं आपको पहले नंबर की खुफिया खतरनाक सेटिंग के बारे में बताऊंगा, ध्यान से देखना। दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, face beauty for video calls. ठीक है दोस्तों, इसका क्या मतलब है, यदि आप दोस्तों अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर व्हाट्सअप का इस्तेमाल करते हैं, मैसेंजर का इस्तेमाल करते हैं और किसी के पास वीडियो कॉल करते हैं ना दोस्तों, यदि आप इस accessibility सेटिंग के अंदर इस पहले नंबर की खुफिया खतरनाक सेटिंग को इनेबल कर देंगे ना, तो दोस्तों क्या होगा, जब भी आप अपनी व्हाट्सअप से किसी के पास वीडियो कॉल करेंगे या दोस्तों अपनी मैसेंजर से किसी के पास वीडियो कॉल करेंगे ना, तो दोस्तों जो आपका फेस है बिल्कुल साफ दिखाई देगा सामने वाले बंदे को। ठीक है, सामने वाला बंदा सोचेगा कि जो इसका फेस है इतना साफ किस लिए दिखाई दे रहा है। ठीक है, लेकिन दोस्तों आप यदि इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर देंगे ना, face beauty for video call, ठीक है, इस सेटिंग की मदद से अब किसी के पास आप वीडियो कॉल करेंगे तो दोस्तों आपका जो फेस है ना बिल्कुल साफ दिखाई देगा सामने वाले बंदे को। ठीक है, तो दोस्तों ये आपकी accessibility सेटिंग की पहले नंबर की ट्रिक है। ठीक है दोस्तों, इस ट्रिक के लिए लाइक और सब्सक्राइब बनता है। अब मैं आपको दोस्तों accessibility सेटिंग की सेकंड नंबर की खुफिया खतरनाक ट्रिक के बारे में बताऊंगा, ध्यान से देखना। दोस्तों आपको फिर से यहीं पर accessibility सेटिंग को इस तरीके से ही ओपन करना है। ठीक है, ओपन करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, फ्लैश नोटिफिकेशन। अब दोस्तों इसका क्या मतलब है, दोस्तों जैसे आप यहाँ पर ये अभी बंद मिलेगा, यदि आपके पास किसी की इनकमिंग कॉल आती है ना, और यदि आप इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देंगे तो दोस्तों क्या होगा ना, जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पर किसी की भी कॉल आएगी तो दोस्तों जो आपके मोबाइल फ़ोन की फ्लैश लाइट है ना दोस्तों ये जलती रहेगी, बुझती रहेगी और सामने वाला बंदा सोचेगा यार इसका मोबाइल फ़ोन तो बहुत ही लाजवाब दिखता है, ठीक है, वो दोस्तों सोच में पड़ जाएगा। तो आपको क्या काम करना है, इस सेटिंग को हमेशा ऑन करके रखना है। अब दोस्तों इससे क्या होगा ना, आपके पास किसी की भी इनकमिंग कॉल आएगी तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो फ्लैश लाइट है वो जलेगी बुझेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप accessibility सेटिंग के अंदर सेकेंड नंबर की खूब या खतरनाक ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको दोस्तों बताऊंगा accessibility सेटिंग की तीसरे नंबर की ट्रिक के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा टास्क टाइमर, ठीक है। इसका क्या मतलब है दोस्तों, यदि आप एक बिजनेसमैन आदमी हैं, ठीक है, आपके पास बहुत सारी कॉल आती हैं, ठीक है, आप चाहते हैं जैसे नाइट में आप 10 बजे चाहते हैं, 11 बजे चाहते हैं और सुबह तक आपका जो एरोप्लेन मोड है ना ऑटोमेटिक आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर लग जाए, जिससे किसी की भी कॉल आपके मोबाइल फ़ोन पर ना आए और ना आप परेशान हो। तो आपको क्या काम करना है दोस्तों, टास्क टाइमर को यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर शेड्यूल वाइब्रेट मोड, ठीक है, 9 से 12, ठीक है। अब दोस्तों क्या होगा ना, यहाँ पर जैसे आप रात में सोते हैं ना, उस टाइम ये दोस्तों टास्क टाइमर ऑन हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर जो एरोप्लेन मोड है ना ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। और दोस्तों सुबह के यहाँ पर आप देख सकते हो, सुबह के आप यहाँ पर टाइम को चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ना आप दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन है एरो, एरोप्लेन मोड लगा देगा और सुबह ऑटोमेटिक एरोप्लेन मोड हट जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस वाले फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं दोस्तों accessibility सेटिंग के आपको 4 नंबर की खूब या खतरनाक ट्रिक के बारे में बताऊंगा, ध्यान से देखना। अब दोस्तों इस ट्रिक का क्या काम है दोस्तों, यदि आप एक ऐसे बंदे हैं, आपको पढ़ने में दोस्तों बहुत कठिनाई होती है ना, तो आपकी accessibility सेटिंग के अंदर दोस्तों एक ऐसी सेटिंग है ना, आपका मोबाइल फ़ोन जो भी आपके पास व्हाट्सअप पर आता है, फेसबुक पर आता है, कुछ भी वर्ल्ड, तो आपका मोबाइल फ़ोन खुद बोलकर बताएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट टू स्पीक पर क्लिक करना है, इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर लेना है, ठीक है। अब दोस्तों क्या होगा ना, अब देखो ध्यान से, आपको दोस्तों इस तरीके से जैसे आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको इसको अभी बंद कर देना है, ठीक है। अभी दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। जैसे आप व्हाट्सअप का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, तो आपको व्हाट्सअप को इस तरीके से ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों जब आपके व्हाट्सअप में किसी का मैसेज आ जाता है ना, तो आपको कुछ नहीं करना है, इस पर क्लिक करना है, यहाँ से इसको दोस्तों टिक करना है और जो आपका मोबाइल फ़ोन है वो खुद बोल कर बताएगा।
हरिद्वार उत्तराखंड राज्य में स्थित है, जो भारत के उत्तरी भाग में हिमालय पर्वतों की तलहटी में स्थित है।
इस तरीके से आपको कुछ नहीं करना है, इतने को सेलेक्ट कर लेना है और इसको यहाँ से ऑन कर लेना है, ठीक है।
Yaha Sahara Uttarakhand.
और दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन खुद बोलकर बताएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप accessibility सेटिंग की इस वाली खतरनाक ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं दोस्तों accessibility सेटिंग की 5 नंबर की सेटिंग के बारे में बताऊंगा, ध्यान से देखना। यदि आप दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हैं ना, तो ये फीचर्स आपकी पूरी लाइफ काम आएंगे और आप आज चौंकने वाले हो, ठीक है। अब दोस्तों इस सेटिंग का क्या काम है, अब देखो ध्यान से, आपको दोस्तों फिर से अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में ही आना है, ठीक है। अब दोस्तों आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको नीचे आना है यहीं पर सिस्टम कंट्रोल, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक सेटिंग देखने को मिल जाएगी, पावर बटन एंड कॉल। अब इसका क्या मतलब है दोस्तों, यदि आपके पास किसी की भी इनकमिंग कॉल आती है, ठीक है, आपकी गर्लफ्रेंड की, बॉयफ्रेंड की या कोई आपकी फैमिली मेम्बर है, तो दोस्तों कभी-कभी क्या होता है ना, आप उसकी कॉल को यहाँ से काटना भूल जाते हैं और वो सारी आपकी जितनी भी बात है ना वो सुन ला, सुन लेता है। यदि आप दोस्तों इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देंगे ना इस तरीके से, तो दोस्तों क्या होगा ना, आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर पावर बटन से ही आप किसी की भी इनकमिंग कॉल को यहाँ से कट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपके पास किसी की भी इनकमिंग कॉल आएगी तो सिर्फ आपको क्या काम करना है, अपने मोबाइल फ़ोन के पावर बटन को एक बार दबाना है और उसकी कॉल ऑटोमेटिक कट हो जाएगी और जिससे आपकी पोल खुलने से बच जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप accessibility सेटिंग की पाँच नंबर की ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं दोस्तों accessibility सेटिंग की छः नंबर की ट्रिक के बारे में बताऊंगा, ध्यान से देखना। दोस्तों इस ट्रिक का क्या काम है दोस्तों, अब जैसे कभी-कभी क्या होता है ना, आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर यहाँ पर आपके जो मोबाइल फ़ोन के दोस्तों ये बटन्स हैं ना वो ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। फिर दोस्तों आप प्रॉब्लम में पड़ जाते हैं और फिर दोस्तों आप कुछ भी यूज नहीं कर पाते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। तो दोस्तों आपको क्या काम करना है ना, यहाँ पर accessibility सेटिंग के अंदर आना है, यहाँ पर accessibility मेनू पर क्लिक करना है, इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर लेना है, ठीक है। ऑन करने से अब दोस्तों क्या होगा ना, जैसे आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर ये बटन कभी ख़राब हो जाते हैं तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ से दोस्तों आप अपनी वॉल्यूम को कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, यहाँ से ब्राइटनेस को कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन की पावर को भी ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। इससे दोस्तों आपका बहुत फ़ायदा होगा। और यदि आपके पावर बटन ख़राब हो जाते हैं ना, तो आप इस accessibility मेनू की मदद से ही अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं दोस्तों आपको बताऊंगा accessibility सेटिंग की सेवन नंबर की ट्रिक के बारे में, लास्ट नंबर की ट्रिक है। दोस्तों इस ट्रिक का क्या काम है दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है ना, जैसे आपको कम दिखाई देता है, ठीक है, तो आप दोस्तों समझ में नहीं आता है, आप उसको जूम नहीं कर पाते हैं, तो आपको accessibility सेटिंग के अंदर यहाँ पर मैग्नीफिकेशन का एक ऑप्शन है, इस सेटिंग को यहाँ से आपको इस तरीके से ऑन कर लेना है, ठीक है। ऑन करने से अब दोस्तों क्या होगा ना, आपको इस पर सर्च करना है और दोस्तों आप किसी भी वर्ड को इस तरीके से बड़ा कर सकते हैं और उसको बड़ी ही आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप accessibility सेटिंग की सात खुफिया खतरनाक ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिला है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों एक प्यारा सा comment भी जरूर करना, ठीक है दोस्तों। चलिए आपका दिन शुभ हो।